नमस्कार मेरा नाम है रोशन विश्व कर्मा और स्वागत है आपका इंडिया खबल लाइट पर मद्यप्रदेश के इंदोर शहर में एशिया का सबसे लंबा हाइस्पीट ट्रेक शुरू हो गया और क्या खासियत इस ट्रेक की आईए जानते हैं इस खास रिपोर्ट में मद्यप्रदेश में अब इशिया का सबसे लंबा हाइस्पीट टेस्ट ट्रेक शुरू हुआ इंदोर के पीतंपुर में मंगलवार को केंदर मंत्री प्रकाश जाविट का ने ट्रेक का उद्गाटन किया 11.3 किलोमेटर लंबिस ट्रेक पर ने ट्रेक सुवीदा का लाब मिलेगा इस वर्ल्ड क्लास ट्रेक पर वाहन और उनके पार्ट्स की खराबी को चेक किया जाएगा नेट्रेक्स याने नेशनल आटोमेटिव टेस्ट ट्रेक्स में 14 अलग अलग ट्रेक शामिल है एशिया का सबसे बड़ा ये हाई स्पीड टेस्ट ट्रेक है सोलर मीटर चोड़ा है जिसमें चार खास लेन बनी है दावा किया गया है कि एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का पाँच वाग सबसे बड़ा टेस्ट ट्रेक है ट्रेक का उदगाटन हेवी इंडस्ट्री और पबलिक प्राइजेस मंत्री प्रकास जावटकर ने किया यहां वहानों की टेस्टिंग असानी से होगी गाड़ी के परफॉर्मेंस चलाने में असानी और मजबूती को असानी से देख पाएंगे केंद मंत्री प्रकास जावटकर ने इंदोर के पितंपूर में बने स्पीड टेस्टिंग ट्रेक का उदगाटन वर्चुली किया इस ट्रेक पर 200 किलोमीटर की रफतार से हाई स्पीड कार की टेस्टिंग होगी वहीं कर्व पर 308 किलोमेटर की रफता से टेस्चिंग संभा हुए हाला कि स्ट्रेट लाइन पर इसकी कोई लिमिट नहीं है उद्गाटन से पहले लेंबॉगनी कार की यहां स्पीड टेस्ट हुई थी प्रखाज जावटकर ने कहा कि भारत के लिए बड़ी उपलब्दी है भारत आटो मुबाइल सेक्टर के लिए गेंडर है उन्होंने कहा यह मेकेन इंडिया के लिए बहुत बड़ी उपलब्दी है और जानकारी के लिए बने रही हमाई साथ इंडिया खबर लाइफ पर